बाहुबली धनंजय सिंह नहीं लड़ पाएँगे चुनाव। Allahabad High Court ने मंजूर की जमानत। सजा पर रोक से अदालत का इनकार। पूर्व सांसद और बाहुबली धनंजय सिंह को Allahabad High Court से बड़ा झटका लगा है। धनंजय सिंह अब लोकसभा चुनाव नहीं लड़ पाएँगे। Allahabad High Court ने नमामि गंगे प्रोजेक्ट मैनेजर के अपहरण मामले में पूर्व सांसद धनंजय सिंह को जौनपुर की स्पेशल कोर्ट एमपी एमएलए से मिली सात साल की सजा को स्थगित करने से इनकार कर दिया है। हालाँकि कोर्ट ने इस मामले में जमानत पर रिहा करने की पूर्व सांसद धनंजय सिंह की अर्जी मंजूर कर ली है। यह आदेश न्यायमूर्ति संजय कुमार सिंह ने शनिवार को दिया। इससे पहले शनिवार की सुबह आठ बजे धनंजय सिंह को जौनपुर जिला जेल से बरेली शिफ्ट कर दिया गया। धनंजय छह मार्च से जौनपुर में जिला कारागार में बंद थे। बता दें कि पूर्वांचल के बाहुबली और पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने जौनपुर की विशेष अदालत से मिली सात साल की सजा के खिलाफ पिछले महीने Allahabad High Court में याचिका दाखिल की थी। इस याचिका में उन्होंने सजा पर रोक लगाने और फैसला आने तक जमानत पर रिहा करने की गुहार लगाई थी। नमामि गंगे प्रोजेक्ट मैनेजर के अपहरण में मिली सजा के खिलाफ दाखिल अपील पर गुरुवार को हाई कोर्ट में बहस पूरी हो गई थी। कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। इससे पहले बुधवार को धनंजय की तरफ से अधिवक्ता ने कहा कि लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए अनुमति दी जाए। अधिवक्ता ने आगे कहा कि ट्रायल के दौरान धनंजय सिंह जमानत पर थे, उन्होंने जमानत पर कोई दुरुपयोग नहीं किया। वह लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहते हैं, इसलिए उनकी सजा स्थगित कर उन्हें जमानत पर रिहा कर दिया जाए। फिलहाल जिस तरीके से धनंजय सिंह को लेकर कोर्ट का फैसला आया है, कहीं ना कहीं अब लोकसभा चुनाव में भी इसका काफी ज्यादा प्रभाव देखने को मिल सकता है। फिलहाल इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।